Hello everyone, welcome to Maths Vidya. First question है हमारे पास, हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, तो इसे सॉल्व करते हैं पहले। Two minus one by three ये हो जाएगा हमारे पास फाइव बाई थ्री मल्टीप्लाई, ये हो जाएगा हमारे पास सेवन बाई फाइव, ये हो जाएगा हमारे पास nine by seven up to, ये हो जाएगा हमारे पास one double zero one divide by nine nine nine, और ये कैंसिल आउट हो जाएंगे, फाइव से फाइव, सेवन से सेवन, यहाँ जो टर्म आएगी उससे नाइन कैंसिल हो जाएगा और यहाँ आ जाएगा nine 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 divide by nine nine seven, तो ये यहाँ से कैंसिल आउट हो जाएंगे। इस तरह से कैंसिल आउट हो जाएंगे, हमारे पास रह जाएगा one double zero one divide by three और ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर थ्री करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, find the value of b for which two x plus three is a factor of two x power three plus nine x square minus x minus b. इसका फैक्टर है टू एक्स प्लस थ्री। हमें b की वैल्यू फाइंड करनी है, तो b की वैल्यू फाइंड करने के लिए इसका फैक्टर हमें दे रखा है टू एक्स प्लस थ्री। यहां से हम अगर x की वैल्यू निकाल के इसमें पुट करें तो वो जीरो के इक्वल होगा। यहां से x की वैल्यू निकाल लेते हैं, x की वैल्यू हो जाएगी माइनस थ्री बाई टू और ये वैल्यू इसमें पुट करते हैं two minus three by two power three plus nine minus three by two square minus minus of three by two minus b equal zero. इसे सॉल्व करते हैं और हमारा b का मान आ जाएगा। इसको सॉल्व किया, ये हो जाएगा हमारे पास minus twenty seven by four. इसे सॉल्व किया, ये हो जाएगा eighty one by four plus three by two और इस b को दूसरी तरफ ले जाते हैं, ये हो जाएगा b। यहां से b की वैल्यू आ जाएगी, इसे सॉल्व करेंगे तो sixty by four equal b, ये कैंसिल आउट हो जाएगा और b की वैल्यू आ जाएगी हमारे पास फिफ्टीन और ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर सेकंड हमारा करेक्ट बनेगा। नेक्स्ट क्वेश्चन है हमारे पास, एक वृत्त की त्रिज्या तेरह सेंटीमीटर है और एक जीवा की केंद्र से दूरी बारह सेंटीमीटर है, जीवा की लंबाई ज्ञात कीजिए। The radius of a circle is thirteen centimetre. हमारे पास कोई सर्कल है जिसमें सेंटर ओ, यहां से इसकी रेडियस तेरह सेंटीमीटर है और एक जीवा की केंद्र से दूरी बारह सेंटीमीटर है। ये कोई जीवा है, यहां से केंद्र से दूरी है जो ये ये बारह सेंटीमीटर है और हमें जीवा की लंबाई बतानी है। ये ए मान लेते हैं, ये बी। तो हमें पता है कि केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब परपेंडिकुलर जीवा को दो बराबर भागों में बांट देता है।
तो ये पॉइंट मान लेते हैं हम सी। अब हमें इसकी वैल्यू फाइंड करनी है, ये आ जाएगा तो सेम ये होगा, दोनों को ऐड कर देंगे और जीवा की लंबाई आ जाएगी। तो इसे फाइंड करते हैं। यहाँ पे हम पाइथागोरस थ्योरम का यूज करते हैं। ये हो जाएगा हमारा हाइपोटेनियस, जिसे कर्ण बोला जाता है, और ये हो जाएगा परपेंडिकुलर लंब, और ये हो जाएगा बेस आधार। तो पाइथागोरस थ्योरम 13 की स्क्वायर, हाइपोटेनियस का स्क्वायर इक्वल बेस का स्क्वायर, बेस को सी बी का स्क्वायर प्लस परपेंडिकुलर का स्क्वायर 12 का स्क्वायर, ये हो जाएगा 169 equal C B square plus 114। C B square equal हो जाएगा 169 माइनस 114 और ये आ जाएगा हमारे पास C B square equal 25 and C B हो जाएगा हमारे पास 5। अब सी बी की वैल्यू आ गई 5, ये 5 है तो केंद्र से जीवा पर डाला गया लंब जीवा को दो बराबर भागों में बांटता है, तो ये अगर 5 है, सी बी 5 है तो ए सी भी 5 होगा, तो जीवा हो जाएगी टोटल 5 और 5 10। ये हमारा आंसर हो जाएगा ऑप्शन नंबर 3 हमारा करेक्ट बनेगा। तो अगर वीडियो पसंद आए, वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें।